Good evening class, welcome to adsmartclasses। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। चलिए हम अपनी नाउन की दूसरी क्लास स्टार्ट करते हैं। हमने पहली क्लास में नाउन के कुछ रूल्स को देखा था विद एग्जाम्पल। अभी हम नाउन के कुछ और फैक्ट्स देखते हैं कि नाउन को किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, कहाँ पे सिंगुलर तरीके से और कहाँ पे प्लूरल तरीके से यूज़ करते हैं। तो चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो हमारी नेक्स्ट क्लास में कुछ रूल्स हैं जिसमें कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं। ये वर्ड्स क्या हैं आपके बेसिकली देखने में भी आपको सिंगुलर दिखेंगे और यूज़ में भी प्लूरल की तरह, यूज़ में भी सिंगुलर की तरह यूज़ होंगे। जैसे आपने पहला वर्ड देखा है एडवाइस। एडवाइस मीन्स क्या होता है? सलाह देना। तो सलाह आप ये नहीं बोलेंगे उसने हमें सलाहें दी हैं। इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेशन मीन्स क्या होता है? सूचना। न्यूज़, न्यूज़ सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड हो जाता है आपके लिए। न्यूज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड क्यों हो जाता है? क्योंकि आपको बोलते हैं ना कि न्यूज़ है, दिस इज़ इंपॉर्टेंट न्यूज़, या no news is good news. और ब्रेड, एपरेटस, एपरेटस क्या होता है? एपरेटस जो आप फिजिक्स या केमिस्ट्री लैब में यूज़ करते हो उसको बोलते हैं। डेब्रिस, डेब्रिस मीन्स होता है कचरा। जो कचरा आप देखते हो ना उस टाइप का जो रोड पर होता है, आप लोग फेंक देते हो इधर उधर, उसको बोलते हैं। पेंसिल, चॉक, इक्विपमेंट, इक्विपमेंट के आगे एस नहीं लगता है कभी भी। फूड, ग्रास, ग्रोसरी, फर्नीचर, आपका फर्नीचर भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक फर्नीचर है, न्यूज़ है, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। फर्नीचर कहते हैं ना कि हमें फर्नीचर की शॉप में आप क्या देखते हो, एक कुर्सी बनाई या वो पचास चेयर बनाए, एक फर्नीचर में एक सब कुछ इंक्लूड हो जाता है एक फर्नीचर की शॉप में। ये नहीं होता कि उसने बहुत सारे फर्नीचर बनाए तो ये नहीं बोलेंगे उसने बहुत सारी टेबल बनाई, बहुत सारी चेयर बनाई, है ना, तो ये तो नहीं बोलेंगे आप फर्नीचर की शॉप पे। फर्नीचर्स नहीं होता है, फर्नीचर मीन्स ही होता है लकड़ी के सामान बनाना, तो उसको क्या हो जाएगा, फर्नीचर होगा, फर्नीचर्स नहीं होता है। सेम है मेंटेनेंस, जो आप देते हो ना फ्लैट में मंथली देते हो, उसको क्या बोलते हैं, मेंटेनेंस। मनी, म्यूजिक, रिसर्च आपका है। ब्रिक, ईंट का घर, ईंटों का घर नहीं बोलते, ईंट का घर। ब्रिक वाला भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका, अभी एक एग्जाम, रिसेंट एग्जाम में ही आया हुआ था। सोप, रबिश, जैसे आप बोलते हो ना क्या रबिश बातें कर रहे हो, मतलब कचरा। गार्बेज, रैकेज होता है आपका, स्पेशली जैसे कोई बहुत पुरानी चीज़ है, म-, उसका जब मलबा भी समाप्त हो जाता है, जो मलबा है वो भी ख़त्म, उसकी जो लास्ट निशानी होती है ना, बहुत ज़्यादा पुरानी इमारतों में होता है, उसके लिए वर्ड यूज़ होता है। बैगेज और लगेज सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। जैसे आप कहीं ब-, जाते हो, बाहर सफ़र करते हो, तो क्या बोलते हैं कि अपना बैगेज ले लो, सामान ले लो, तो वो क्या होता है उसमें आपके एक बैग हो, पांच बैग हो, दस बैग हो, उसको बैगेज ही बोलेंगे। बोलते हैं ना हिंदी में अपना बोरिया बिस्तर पैक कर लो। बोरिया बिस्तर मीन्स कितने भी हो सकते हो, उसमें ये ज़रूरी नहीं है कि आपने एक बैग लिया है कि पांच बैग। बैगेज के साथ कभी भी एस नहीं लगता है और आर भी आप यूज़ नहीं करते हो। ये दोनों जो, ये वर्ड जो है आपका फॉर्म और फंक्शन दोनों में ही सिंगुलर होते हैं। अगला वर्ड है पेपर, डैमेज, पोएट्री। अगर आप किसी राइटर की बात करते हो उसने काफ़ी ज़्यादा पोम्स लिखी होती हैं, पोएट्रीज नहीं, पोएट्री ही होती है कि कलेक्शन ऑफ पोम्स होता है। यहाँ पे आप पोएट्रीज नहीं बोलोगे। सेम होता है आपका मशीनरी।
क्रॉकरी, ज्वेलरी, वेस्टेज। एविडेंस क्या होता है? एविडेंस मीन्स प्रूफ मिलना, कहते हैं ना हमको इस चीज़ का एविडेंस मिला है। हेयर, हेयर को आप क्या बोलोगे? बाल को बाल ही बोलोगे ना, बालों तो बोलोगे नहीं। फिर यहाँ पे mischief, abuse, percentage, wealth, breakage, किसी चीज़ में ब्रेकेज हो जाता है, खराबी हो जाती है। कटलरी है, पोस्टेज, ग्रीनरी, कॉन्फेक्शनरी, कॉन्फेक्शनरी की जो शॉप होती है, इन सब के आगे कभी भी एस हम नहीं यूज़ करते। अगर हमें फिर भी अगर यस एस यूज़ करने की ज़रूरत पड़ती है तो हम इसके साथ पीस, पीस या फिर पीस ऑफ यूज़ करके इसका प्लूरल बनाते हैं। जैसे हमको किसी ने एडवाइस दी, इन्फॉर्मेशन दी, तो हम उसको उस तरीके से यूज़ करते हैं। तो हम इसके एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। एग्जाम्पल्स में पहला सब्जेक्ट आपका सेंटेंस लिखा है, if a student needs advices. अभी हमने पढ़ा या एडवाइसेस नहीं होगा, एडवाइस क्या हो जाएगा? एडवाइस हो जाएगा। अगर किसी स्टूडेंट को आप जैसे भी एरर देखते हो, if a student need advices about career, अगर किसी भी स्टूडेंट को सबसे पहले किसी भी सेंटेंस की हिंदी निकालते हैं, क्योंकि हमारी मदर टंग हिंदी है तो हम हिंदी से ज़्यादा बेटर तरीके से समझ सकते हैं। If a student need advice about career he और she should consult. Should means हो जाता है चाहिए, शुड मीन्स होता है चाहिए, या मॉडल में एक बार फिर से पढ़ेंगे, या और मस्ट मीन्स भी होता है चाहिए, लेकिन ये आपके ऊपर कंपल्शन होता है और ये आपको जस्ट एक सजेशन दिया जाता है, एक माइल्ड सजेशन होता है। Consult to the career officer. तो अगर किसी भी स्टूडेंट को कुछ भी अपने करियर बनाना है, कुछ भी इसको डिस्कस करना है, तो किससे अपनी सलाह लेगा? तो यहाँ पे क्या बोलेंगे? सलाह लेना। तो सलाह क्या हो जाएगा? एडवाइस हो जाएगा, एडवाइसेस नहीं होगा। सेम में नेक्स्ट सेंटेंस चलते हैं। The items linked most were the road wood carving and the teak wood furniture. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? लकड़ी के टेबल्स हो सकते हैं, चेयर्स हो सकती हैं, बेड हो सकता है, लेकिन फर्नीचर्स नहीं होगा। फर्नीचर मीन्स ही होता है टेबल चेयर्स, तो उसको क्या करना चाहिए? Of this design. नेक्स्ट है the sceneries of Kashmir is very charming. इस सेंटेंस में हम सबसे पहले सेंटेंस की हिंदी देखेंगे, तो क्या बोलेंगे? हिंदी में क्या बोलते हैं? कश्मीर का दृश्य बहुत सुंदर है कि दृश्य बहुत सुंदर है? जब दृश्य बोलेंगे तो उसकी हिंदी क्या हो जाएगी? The scenery of Kashmir, the scenery of Kashmir is very charming, बहुत ज़्यादा देखने में सुहावनी है, बहुत ज़्यादा प्लीजेंट है। और नेक्स्ट है I like the poetries of Byron and Shelley. P B Shelley आपने पढ़ा होगा english लिटरेचर में, ये काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो आप क्या बोलोगे यहाँ पे? पोइट्रीज मीन्स अभी हमने पढ़ा था, पोइट्रीज का मीन्स क्या होता है? अ कलेक्शन ऑफ पोम्स। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? पोइट्री क्या हो जाएगा? कलेक्शन ऑफ पोम्स। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका एरर? बी पार्ट में एरर हो जाएगी, पोइट्री की जगह क्या हो जाएगा? पोम्स हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, you shall get all the information if you read this book carefully. सबसे पहले सेंटेंस की हिंदी निकालते हैं। You shall, you shall get, आपको मिल जाएगा क्या? ऑल द इंफॉर्मेशन, सारी सूचना मिल जाएगी या सारी सूचनाएं मिल जाएंगी? तो सारी सूचना मिल जाएगी। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर?
S remove कर देंगे हम। You should you shall get all the information if you read this book carefully. अगर आप इस बुक को केयरफुली होके पढ़ते हो, हमें जब भी पढ़ाई करनी चाहिए हमेशा वैसे भी केयरफुल होके ही पढ़ना चाहिए। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और आप क्या हो, if you read this book carefully, अगर आप इस बुक को केयरफुल होके पढ़ते हो। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। नेक्स्ट हमारा एक और फैक्ट है नाउन का। यहाँ पे आपको वर्ड्स दिख रहे हैं, ये आपको प्लूरल फॉर्म में दिख रहे हैं। ये फॉर्म में भी प्लूरल होते हैं और फंक्शंस में भी प्लूरल होते हैं। जैसे गॉगल्स, चश्मा क्या होता है, चश्मे में दो लेंस होते हैं जिसकी वजह से हम गॉगल्स कहते हैं। स्पेक्टिकल्स है, बाइनोकुलर्स है। बाइनो मीन्स ही होता है डबल, बाई मीन्स डबल होता है और मोनो मीन्स होता है सिंगल और पॉली मीन्स मल्टी। जैसे पॉलीगन होता है, उस दिन हमने एक वर्ड नाउन में भी, उसमें वन वर्ड में भी पढ़ा था, क्या पढ़ा था, पॉलीएंड्री। तो सेम वर्ड है, पॉली मीन्स मल्टी हो जाता है। Binoculars, spectacles, goggles, scissor, scissor क्या होता है आपका, कैची, पिंसर्स जो आप किसी चीज़ को पोक करने के लिए यूज़ करते हो, ट्राउजर्स, ब्रीफ्स, शॉर्ट्स होते हैं, क्लॉथ्स है, ये भी शॉर्ट्स है, पैंट्स, ये सब क्या है, डबल यूज़ होते हैं, एक साथ दो चीज़ें, प्लायर्स चिमटा टाइप से, और बेलोज भी आपका एक तरह से चिमटा ही होता है, वो अलग पर्पज़ के लिए यूज़ होता है। डिवाइडर्स है, ग्लासेस है, टोंग्स भी आपका चिमटा है। आर्म्स क्या होता है, आर्म्स आपके एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला वर्ड है। आर्म्स होता है जैसे जो लोग भिक्षा लेने जाते हैं ना, भिक्षु होते हैं, उनके लिए ये वर्ड होता है, भिक्षा के लिए। अमेंड्स होता है, एनल्स होता है, एनल्स मीन्स होता था वार्षिक, जो एनुअल से रिलेटेड हो जाता है आपका। बिलोंगिंग्स, बिलोंगिंग्स भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बिलोंगिंग मीन्स जो आपसे बिलोंग कर रहा है, जो आपसे संबंधित है। आर्चीव्स, एरियर्स, एरियर्स क्या होता है, बोलते हैं ना टी ए डी ए, आपका जो बचा हुआ आपका सैलरी का अमाउंट होता है वो इसमें इंक्लूड हो जाता है। बाइगॉन्स है, ऑस्पिशियस है, कॉन्ग्रेचुलेशंस है, ऑड्स, ड्यूज़, ये सब आपके पैसे से रिलेटेड है। अर्निंग्स है। फैटर्स क्या होता है, फैटर्स होता है जो आपका, अम, जो लोग जेल में जाते हैं उनको जो बेड़ियाँ वगैरह पहनाई जाती है उनके लिए। और ये एम्बर्स क्या होता है, एम्बर्स जो छोटा सा कोयले का टुकड़ा होता है, जलता हुआ आँच का टुकड़ा होता है, उसको बोलते हैं। एंट्रेल्स क्या होता है, जो आपकी ये हिंदी में बोलेंगे अंतड़ियाँ, जैसे जो इंटेस्टाइन में होती हैं उसके लिए वर्ड इमूवेबल्स और मूवेबल्स, वैल्यूबल्स। न्यूपिटल्स क्या होता है, जो आपके मैरिज वगैरह के रिचुअल्स होते हैं, वेडिंग्स के रिचुअल्स होते हैं। सेम है ऑब्सिक्यूज। ऑब्सिक्यूज क्या होता है, जो आपका जब किसी की डेथ हो जाती है तो उस टाइम के जो रिचुअल्स होते हैं उसको बोलते हैं ये वर्ड। ये भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और the most important word, most most important word आपका हो जाता है सराउंडिंग्स।
सराउंडिंग्स, बिलोंगिंग्स, आर्म्स, ये आपके काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। प्रोसीड्स, रिगार्ड्स, आउटस्कर्ट्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है। आउटस्कर्ट्स मीन्स होता है बॉर्डर, जो शहर के आप एकदम बॉर्डर पे जाके रहते हो। जैसे अभी मेरे एक फ्रेंड से बात हुई थी, वो बैंगलोर के काफ़ी आउटस्कर्ट में रहता है, तो उसका मीन्स क्या हो जाएगा, वो बैंगलोर के जो मेन एरिया है उसे थोड़ा सा हट के रहता है। अगला word particulars, riches. Riches means होता है जो काफ़ी ज़्यादा संपन्न लोग होते हैं पैसों के वाइज, उनको बोलते हैं। स्वीट्स है, रिमेन्स है। थैंक्स मीन्स जब आप किसी के लिए ग्रैटिट्यूड फील करते हो, बहुत ज़्यादा आभार फील करते हो। सेविंग्स है, जैसे बोलते हैं ना सेविंग्स अकाउंट, तो सेविंग बचत खाता जिसको आप बोलते हो, उसके लिए यूज़ होता है। नेक्स्ट है टाइडिंग्स है, विनिंग्स है, र्यून्स है, ये सब चीज़ें क्या हो जाती हैं आपकी फॉर्म और फंक्शन दोनों में ही प्लूरल होती है। इनको कैसे यूज़ करना है इसको हम देखते हैं। अगर आपको ये वर्ड का स्क्रीनशॉट लेना है तो आप एक बार स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, फिर हम नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। आपने स्क्रीनशॉट ले लिया तो हम नेक्स्ट स्लाइड की तरफ मूव करते हैं। देखते हैं हम इसी पे जो भी हमने रूल्स पढ़े हैं उस पे बेस पे कुछ सेंटेंस उनको हम देख लेते हैं। माई अर्निंग, यहाँ पे ये सेंटेंस लिखा है माई अर्निंग। अभी हमने पढ़ा अर्निंग कैसे यूज़ करेंगे, मेरी जो कमाई है इज़ नॉट गुड इनफ, वो इतनी पर्याप्त नहीं है to afford your higher education. अगर जैसे किसी बच्चे ने अपने पेरेंट्स से बोला है कि मुझे प्राइवेट कॉलेज से करना है या मुझे किसी ऐसे कॉलेज से करना है जहाँ की फ़ीस काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, तो उस टाइप की सेंटेंस हो सकता है my earning is not good enough, मेरी इतनी ज़्यादा पर्याप्त आय नहीं है। गुड इनफ मीन्स सफिशिएंट नहीं है टू अफोर्ड, अफोर्ड मीन्स आपको अफोर्ड करने के लिए, आपके खर्चों को देखने के लिए योर हायर एजुकेशन, जो आप हायर एजुकेशन की तरफ कर, मूव करना चाहते हो उसके लिए मेरी अर्निंग बहुत ज़्यादा सफिशिएंट नहीं है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा यूज़। नेक्स्ट है you should wear the new trouser to the party. आपसे क्या कहा जा रहा है कि आपको ये सजेशन दिया जा रहा है, माइल्ड सजेशन जिसको बोल सकते हैं। क्या बोला जा रहा है, यू शुड वियर, आपको पहनना चाहिए क्या, the new trouser to the party. आप इससे भी समझ सकते हो ट्राउज़र जो आप पहनते हो, आप एक पैर में तो पहनोगे नहीं, दो पैर में पहनोगे। तो ट्राउज़र है, सीजर्स है, पैंट्स हैं, इनके लिए क्या यूज़ हो जाता है वर्ड ट्राउज़र्स। अगला है he gave me an old scissor. अभी हमने पढ़ा है जिसमें भी दो चीज़ों का यूज़ हो, अगर वो टू फॉर्म में यूज़ हो तो उनके लिए हम इससे कर सकते हैं। इसको एरर फाइंड आउट करना हमारे लिए बहुत ईजी हो जाता है। सबसे पहले तो नाउन की एरर है तो हम इसमें देख लेंगे हमारे लिए नाउन क्या क्या है। ही हमारा प्रोनाउन हो जाएगा, गेव हमारा वर्ब है, और ओल्ड क्या हो जाएगा, ओल्ड क्या हो जाएगा, सिजर है, सिजर को आप देख सकते हो ना, तो सिजर क्या हो जाएगी आपका नाउन, और जो नाउन की क्वालिटी बताता है वो क्या हो जाएगा, नाउन को डिस्क्राइब करने वाला ओल्ड। तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा ओल्ड हो जाएगा और इसमें एस यूज़ हो जाएगा। तो आपको समझ में आया कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, अर्निंग्स, ट्राउजर्स, सीजर्स, इनके ये क्या है, फॉर्म और फंक्शन दोनों में ही प्लूरल होते हैं। अब अगला वर्ड, अगली स्लाइड की तरफ देखते हैं। अगली स्लाइड है, ये कुछ वर्ड्स आपके लिखे हुए हैं इकोनॉमिक्स। बेसिकली ये कुछ आपके एजुकेशन और आपकी डिजीज़ से रिलेटेड वर्ड है। यहाँ पे क्या है, ये जो वर्ड्स हैं ये देखने में प्लूरल है, बट ये यूज़ क्या होंगे आपके सिंगुलर की तरह यूज़ होंगे। Billiards, economic, mathematics, physics, politics, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है। Athletics, diabetes, rickets, rabies, mumps, measles, ये क्या होता है सिंगल ये वर्ड होता है। इसका मीन्स जैसे लोगों को नहीं कुछ सर्कल में प्रॉब्लम हो जाती है, सर्कल वाइज जो दांत टाइप का होता है उसको बोलते हैं। समन्स, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ड्रॉट्स, बिलियर्ड्स, ये आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं। ये दो तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है आपके एग्जाम। समन्स क्या होता है, जैसे कोर्ट किसी को पेश कर होने के लिए बोलती है ना, तो कहता है हमको समन आया था, वो मीन्स बुलावा पत्र जिसको हिंदी में बोलते हैं वो हो जाता है। देख लेते हैं, billiard is a played all over the world. Billiard का ऐसा गेम है जो कहाँ खेला जाता है, is played all over the world, पूरे संसार में खेला जाता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अभी हमने पढ़ा यहाँ पे क्या वर्ड यूज हो जाएगा, एस हो जाएगा। नेक्स्ट है ही हैज़ रिसीव्ड, उसने क्या किया, रिसीव किया। रिसीव यहाँ पे क्या हो जाएगा, वर्ब हो जाएगी। He has received, he has received a summons from the court, तो उसने क्या किया, रिसीव किया। अब आप देखो कि यहाँ पे एस यूज हो रहा है और ए का यूज हम नहीं करेंगे, बट नहीं, समन्स ही अपने आप में ऐसे ही यूज किया जाता है, इसका सिंगुलर नहीं यूज करते। He has received a summon, उसने एक बुलावा पत्र रिसीव किया, कहाँ से, कोर्ट से रिसीव किया। नेक्स्ट वर्ड है the measles are a disease. अभी यहाँ पे लिखा आ डिजीज, अगर आपको नहीं भी आता है तो भी आप सेंटेंस को कैसे कर सकते हो। आ डिजीज मतलब एक बीमारी है ना, आ लगा, आ मीन्स एक होता है, that causes जो कॉज बनती है, कारण बनती है किसका, फीवर एंड रेड रैश। जो आपको क्या होता है इसमें आपको फीवर आता है, बॉडी में रेड कलर के रैशेस हो जाते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, मीजल्स एक बीमारी है। Measles is a disease, measles क्या है, एक डिजीज है, एक आपको प्रॉब्लम होती है, एक बीमारी होती है। चलते हैं हम नेक्स्ट वर्ड की तरफ। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसको स्क्रीनशॉट के लिए आप सेव करके रख सकते हैं आपके फर्दर एग्जामिनेशन के लिए। और ये एग्जाम पूरा वीडियो देखिएगा, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। सेम अभी जो हमने रूल्स पढ़े हैं उन्हीं के बेस पर ही है। Mathematics is indeed a difficult subject. Mathematics क्या है, एक अपने आप में ही काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट सब्जेक्ट है। जिनको मैथमेटिक्स नहीं आती उनके लिए यही हो जाता है, यहाँ पे कोई एरर नहीं होगी क्योंकि मैथमेटिक्स क्या हो जाएगा, मैथमेटिक्स में एस लगेगा। आप शॉर्ट में भी लिखते हो, मैथ्स लिखते हो। फिर है the first innings. Innings means जो भी क्रिकेट के फैंस हैं उनको तो सबसे अच्छे से पता होगा इनिंग्स मीन्स क्या होता है। जब आप मैच देखते हो तो कहते हैं ना प्रथम पारी या दूसरी पारी, उस उसकी जो शुरुआत है, इनिंग्स मीन्स होता है शुरुआत, तो हमेशा इसके साथ एस वर्ड ज़रूर लगता है। ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट वर्ड है।
Of the match was very sensational, मतलब जो पहली शुरुआत हुई थी क्रिकेट मैच की वो सबसे ज़्यादा सेंसेशनल थी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका वर्ड इनिंग्स हो जाएगा। He was asking, he was asking question after question, ये आपका नया रूल है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ पे हेडिंग डाल सकते हो न्यू रूल। क्या हो जाएगा, he was asking questions after questions. तो आपने किसी से क्या बोलते हो कि आप उसने मुझसे क्वेश्चन पर क्वेश्चन पूछे, ये तो नहीं होते प्रश्नों पर प्रश्न पूछे, नहीं बोलते हो ना, उसने मुझे क्वेश्चन पर क्वेश्चन पूछे, प्रश्न के बाद प्रश्न पूछे। हिंदी में अगर बोलोगे तो आप यही बोलोगे ना, उसने मुझसे सवाल के बाद एक एक करके बहुत सारे सवाल पूछे। तो जब भी आप देखोगे दो सेम नाउन हो और उनके बीच में कोई प्रिपोजिशन यूज़ हो रहा हो तो वहाँ पर हमेशा एस सिंगुलर रहेगा, एस नहीं यूज करेंगे। He was asking question after question, उसने मुझसे प्रश्न के बाद एक एक करके प्रश्न पूछे। समझ में आ रही है आपको क्लास? बोरिंग तो नहीं हो रहा बहुत ज़्यादा लेक्चर? चलते हैं नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। Train after train are being cancelled, यहाँ पे कोई एरर नहीं है, वैसे यहाँ पे एरर आपको ऐसे देते हैं ट्रेन आफ्टर ट्रेन, एक एक करके सारी ट्रेन कैंसिल हुई because of thick fog. Fog means क्या होता है, जैसे आप कोहरा देखते हो ना जो विंटर सीजन में पड़ता है, उसके लिए वर्ड यूज हो जाता है। ट्रेन आफ्टर ट्रेन नहीं होता है, ये सेंटेंस सही है। Train after train are being cancelled, एक एक करके सारी ट्रेन कैंसिल हो जाती हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, train after train is being cancel because of thick fog, बहुत ज़्यादा कोहरा होने के कारण एक एक करके सारी ट्रेन कैंसिल हो गई। जैसे पेज आफ्टर पेज होता है, डे आफ्टर डे होता है, ये सारे वर्ड जब भी आप कभी भी दो नाउन्स को, जैसे अगर आपका लिखा है पेजेस, यहाँ पे बीच में कोई भी प्रीपोजिशन हो और फिर सेम नाउन हो, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, ये सिंगुलर फॉर्म में यूज होगा, ये आपका प्लूरल फॉर्म में नहीं जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है our country is progressing days by days, अभी हमने पढ़ा था। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बाय क्या है हमारा प्रीपोजिशन है, हमारी जो कंट्री है प्रोग्रेस कर रही है, डेवलप कर रही है, कब कर रही है, दिन पर दिन कर रही है ना। हिंदी में अगर हम बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, दिनों पर दिनों कर रही है, दिन पर दिन कर रही है। इसीलिए मैं बोलती हूँ सबसे पहले आप किसी भी सेंटेंस की हिंदी ज़रूर निकालें। तो दिन पर दिन क्या हो जाएगा, डे बाय डे। हमारी जो कंट्री है वो प्रोग्रेस कर रही है, कैसे कर रही है, डे बाय डे कर रही है। नेक्स्ट सेंटेंस है आपका you need not beg from door to door, आपको क्या है, कोई भी ज़रूरत नहीं दरवाजे पर दरवाजे जाकर भीख मांगने की। यहाँ पे भिक्षा वर्ड हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब प्रीपोजिशन है और दूसरा क्या है, डोर्स है। हमारे जो टेक्निकल टीम है उन्होंने काफ़ी ज़्यादा सेंटेंस को नीचे लिख दिया, चलिए कोई बात नहीं, हम देखते हैं यहाँ पे क्या हो जाएगा। आपको दिख रहा होगा, मैं पढ़ देती हूँ एक बार sentence. You need not beg from doors to door, तो डोर्स टू डोर्स क्या हो जाएगा, अभी मैंने बताया डोर्स है, फिर प्रपोजिशन, फिर डोर्स। दो नाउन, दो सेम नाउन के बीच में अगर प्रपोजिशन है तो वो हमेशा सिंगुलर फॉर्म के बीच में यूज होती है। ठीक है, अगर आपको आज की क्लास समझ में आती है तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलिए, और don't forget to press the bell icon. Thank you class.